हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम इजी, सिंपल और क्विक छह तरह के पराठे बनाएँगे। ये सभी पराठे बिना स्टफिंग के हैं, पर स्वादिष्ट और हेल्दी इतने कि स्टफिंग वाले पराठे भी आपको फेल लगेंगे। लंच बॉक्स हो या फिर ब्रेकफास्ट, छः दिनों के लिए छः तरह के स्वादिष्ट और हेल्दी पराठे। ये पराठे इतने स्वादिष्ट और हेल्दी होते हैं कि आप इन्हें न केवल ब्रेकफास्ट में बल्कि लंच और dinner में भी बना के खा सकते हैं। तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा, पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इसमें हमारी सबसे पहली रेसिपी है ये masala Paratha. तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लिया है। इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन को दरदरा कूट के डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें चाट मसाला का पाउडर डाला है और आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर डाला है। साथ ही डालेंगे आधा छोटी चम्मच नमक, आधा छोटी चम्मच साबुत जीरा, एक चम्मच कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डालेंगे। एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें बटर डाला है, आप इसके जगह पे घी या तेल भी डाल सकते हैं। अच्छे से हमें आटे के साथ बटर और मसालों को मिला लेना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका मीडियम सॉफ्ट आटा लगा लेंगे, जैसे हम चपाती के लिए लगाते हैं कुछ उसी तरीके से। आटा को सेट होने के लिए आप पाँच मिनट तक अगर, अगर आपके पास टाइम है तो ढक के छोड़ सकते हैं। इससे आटा अच्छे से सेट हो जाता है और हमारे पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो पाँच मिनट के बाद आटे को मैंने अच्छे से मिला लिया है और इनकी हमने लोइयाँ तैयार कर ली है। तो इतने आटे में मैंने चार पराठे बनाए हैं। इनको हमें बेल लेना है। तो जैसे हम रोटी बेलते हैं उससे थोड़ा सा मैंने इसे मोटा रखा है। तवे को मीडियम फ्लेम में मैंने गरम किया था। पराठे को इस पे डाल देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से घी या तेल लगा के हमें इसे क्रिस्पी कर लेना है। ये पराठे बहुत ही अच्छे से फूल भी जाते हैं और ये पराठे बहुत ही चटपटे और क्रिस्पी बनते हैं। तो ये जो masala Paratha है हमने बना के रेडी कर लिया है। आप इन्हें बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। तो चलिए अब हम दूसरे पराठे की तरफ चलते हैं। तो जो दूसरा Paratha है वो हमारा बिना स्टफिंग वाले प्याज के पराठे। तो इसको बनाने के लिए भी मैंने मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूं का आटा लिया है। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने भुने हुए चने का आटा है ये। आप बेसन को भून के भी इसमें डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे आधा कप बारीक कटा हुआ प्याज, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ लहसुन भी मैंने इसमें डाला है। साथ ही एक से दो हरी मिर्च को एकदम बारीक काट के डालेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे। आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटी चम्मच अजवाइन, एक चौथाई चम्मच कलौंजी डालेंगे, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटी चम्मच ही मैंने इसमें नमक डाला है। आधा छोटी चम्मच घी या तेल डालेंगे और सारी चीज़ों को हम सबसे पहले अच्छे से मिला लेंगे। उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हल्का सा इसका सख्त आटा लगाना है, क्योंकि ये प्याज का Paratha है, प्याज थोड़ा सा पानी छोड़ता भी है तो हमने थोड़ा सा इसका सख्त आटा लगाया है। आटे को ढक के पाँच मिनट के लिए मैंने छोड़ दिया था। पाँच मिनट के बाद इसकी हमें लोइयाँ तैयार कर लेनी है। तो इस पराठे को हम थोड़ा मोटा बेलेंगे तो इसकी लोई भी मैंने थोड़ी बड़ी रखी है। आप इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगा सकते हैं, बेलते समय इससे दिक्कत नहीं होती है। और इसे भी थोड़ा हम मोटा ही बेलेंगे। तो जो ये प्याज का Paratha है, इसे भी हमें सेम masala Paratha की तरह ही सेकना है। तो यहाँ पे तवे को मैंने मीडियम फ्लेम में ही गरम किया था। जब Paratha एक तरफ से थोड़ा सा सिक जाए तो इसको पलट देंगे और इसके ऊपर आप घी, तेल या बटर जो भी आपको पसंद हो इसके ऊपर लगा लीजिए और अच्छे से इसको थोड़ा सा प्रेस करते हुए क्रिस्पी कर लीजिए। ये पराठे बहुत ही क्रिस्पी और स्वादिष्ट बनते हैं। तो जो ये प्याज के पराठे हैं वो बन के रेडी हो गए हैं। और अगला हमारा Paratha है ये आलू के पराठे। आपने आलू के स्टफिंग वाले पराठे तो बहुत बार बनाए होंगे, एक बार इस तरीके से बना के देखें। तो इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लिया है। दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू हैं जिनको मैंने बारीक वाले ग्रेटर से घिस लिया है। आलू का कोई भी बड़ा टुकड़ा इसमें नहीं होना चाहिए। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक और लहसुन को दरदरा कूट के, एक से दो हरी मिर्च को मैंने बारीक काट के डाला है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, एक चम्मच धनिए का पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधा छोटी चम्मच चाट मसाला और आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें अमचूर पाउडर डाला है, आधा छोटी चम्मच नमक और आधा छोटी चम्मच हम इसमें अजवाइन डालेंगे। दो बड़े चम्मच मैंने इसमें दही डाला है। दही डाल देने से हमारे जो पराठे हैं एक तो बहुत सॉफ्ट बनते हैं और दूसरे इनका फ्लेवर काफ़ी बढ़ जाता है। तो दही डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और ज़रूरत के हिसाब से हम इसमें पानी डालेंगे। आटे को थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाना है, इससे हमारे पराठे बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बनते हैं। पाँच मिनट के बाद इनकी हमने लोइयाँ तैयार कर ली हैं और इन लोइयों से हमें पराठे बेल लेना है। पराठों को थोड़ा मोटा ही रखेंगे और इसे मीडियम फ्लेम में दोनों तरफ से घी, तेल या बटर जो भी आपको पसंद हो लगाते हुए अच्छे से सेक लेना है। तो ये जो आलू के पराठे हैं ये बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और बहुत ही टेस्टी होते हैं। बच्चों को तो ये पराठे बहुत ही पसंद आते हैं। तो आपने आलू के स्टफिंग वाले पराठे तो कई बार बनाए होंगे, एक बार इस तरीके से आलू के पराठे बना के देखिए, ये बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं और बहुत ही झटपट से बन भी जाते हैं।
और अब हम बनाएँगे बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट टमाटर के पराठे। तो इसके लिए भी मैंने यहाँ पे मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लिया है। इसमें एक चम्मच अदरक और लहसुन को दरदरा कूट के डालेंगे, हरी मिर्च को बारीक काट के और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, चाट मसाला आधा चम्मच, आधा चम्मच ही हमने इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर और आधा चम्मच अजवाइन डाला है, आधा चम्मच नमक डालेंगे और एक चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी को हल्का सा भून के डाला है। एक छोटा चम्मच हम इसमें तेल भी डालेंगे और इसमें डालेंगे एक बड़े साइज़ के टमाटर को अच्छे से मैंने यहाँ पे पीस लिया है, बिना पानी के ही मैंने इसे पीसा था। और मिक्सी के जार में दो चम्मच पानी डाल के रिंस करके इसके अंदर डाल देंगे। और इस आटे को हमें टमाटर की प्यूरी के साथ ही लगा के तैयार करना है, इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको अलग से पानी डालने की। तो दो तीन मिनट के बाद इस आटे से हमने लोइयाँ तैयार कर ली हैं और इन लोइयों से हमें Paratha बेल लेना है। तो इस पराठे को भी हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। और इसे मीडियम फ्लेम में दोनों तरफ से जब अच्छे से ये सिक जाए तो घी या तेल या फिर बटर लगा के इसे दोनों तरफ से हमें क्रिस्पी कर लेना है। तो अच्छे से थोड़ा सा इसको आप प्रेस करते रहिएगा, जिससे हमारे पराठे हैं ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। तो ये बहुत ही चटपटा और बहुत ही टेस्टी हमारा ये टमाटर का Paratha बनके रेडी हो गया है। बिल्कुल इसी तरीके से मैंने सारे पराठों को सेक लिया है। और अब हम बनाएँगे ये पालक के पराठे। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे गर्म पानी में पालक के पत्तों को, एक मुट्ठी पालक के पत्ते हैं ये, दो मिनट के लिए गर्म पानी में डाल के छोड़ दिया था। दो मिनट के बाद इसे गर्म पानी से निकालेंगे और सीधे हमें ठंडे पानी में डाल देना है। इससे क्या होता है कि जो पालक का कलर है, ग्रीन कलर, वो ख़राब नहीं होता है और हमारे पराठे हैं वो बहुत ही अच्छे दिखते हैं। इस पालक के पत्तों को पानी निचोड़ के हमें मिक्सी के जार में डाल देना है। एक हरी मिर्च के साथ बिना पानी डाले इसे हमें पीस लेना है। अब एक मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूं का आटा लेंगे। इसमें एक चम्मच हमने घी डाला है, आधा छोटी चम्मच हम अजवाइन, आधा छोटा चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर डालेंगे। सारे चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे और जो हमने पालक की प्यूरी बना के रेडी की थी वो इस आटे के अंदर हमें डाल देना है। और इस आटे को लगाते समय भी आपको पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी पालक की प्यूरी से हमें इस आटे को लगा के रेडी कर लेना है। अगर आपको आटा ज़्यादा गीला लगे तो इसमें एक दो चम्मच आप सूखा आटा ऐड कर सकते हैं। आटे को मैंने पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ दिया था। अब इस आटे से हमने लोइयाँ तैयार कर ली हैं। इतने आटे में हमने चार पराठे बनाए हैं और इन पराठों को हमें थोड़ा मोटा ही बेलना है। अब हम पराठों को सेक लेंगे। तो इस पराठे को भी हमें मीडियम फ्लेम में दोनों तरफ से सेक लेना है। घी या तेल, बटर जो भी आपको पसंद हो आप इस पे लगा सकते हैं। ये पालक के पराठे बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और ये हेल्दी भी बहुत ही होते हैं। और अब हम चलते हैं अपने सबसे लास्ट पराठे की तरफ। तो वो है ये हम सब की फेवरेट गोभी के पराठे। तो इसके लिए भी मैंने यहाँ पे एक मिक्सिंग बाउल में एक कप गेहूँ का आटा लिया है, एक चम्मच इसमें अजवाइन, आधा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, आधा छोटी चम्मच गरम मसाले का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है। स्वाद के हिसाब से नमक डालेंगे और एक चुटकी हम इसमें हींग डालेंगे और आधा चम्मच हम इसमें घी या तेल कुछ भी आप डाल सकते हैं। सारे मसालों को आटे के साथ सबसे पहले हमें अच्छे से मिला लेना है और मैंने इसमें एक कप बारीक कद्दूकस किया हुआ गोभी डाला है, एक हरी मिर्च को बारीक काट के डालेंगे, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डालेंगे और आटे के साथ गोभी को अच्छे से मिला लेना है। उसके बाद जितनी ज़रूरत हो उसमें पानी डालेंगे और इसका थोड़ा सा हमें सख्त आटा लगा लेना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं रखना है इस आटे को भी। और इस आटे से हम लोइयाँ तैयार करेंगे। तो सूखा आटा लगा के इसे भी हमें बेल लेना है। अगर आपको बेलने में ज़रा भी दिक्कत हो तो आप बीच-बीच में सूखा आटा लगा सकते हैं और इसे भी थोड़ा हमें मोटा ही रखना है। पराठे को मीडियम फ्लेम में दोनों तरफ से अच्छे से हमें सेक लेना है। ऊपर से मैंने घी या लगाया है। घी लगा के दोनों तरफ से पलटते हुए हमें अच्छे से इसको क्रिस्पी हो जाने तक सेक लेना है। तो बहुत ही टेस्टी और बिना स्टफिंग के ये गोभी के पराठे बनके रेडी हो गए हैं। आपने स्टफिंग वाले गोभी के पराठे तो बहुत खाए होंगे, एक बार इसे भी खा के देखिए, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत जल्दी भी बन जाते हैं। तो ये छः दिनों के लिए छः तरह के बहुत इजी और सिंपल पराठे की रेसिपी तैयार हो गई है। मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको इन सब में सबसे अच्छा कौन सा Paratha लगा। मेरी रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, इससे मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। ऐसी एक मज़ेदार रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्ते।